हम एक आदमी की आवाज़ को सुन पाते हैं जो बता रहा था कि मेरा नाम Antonio है, मैं काफ़ी मशहूर हूँ क्योंकि लोग मुझे demons को कंट्रोल करने वाले, demons को भगाने वाले और इस तरह के ही कई सारे नामों से जानते हैं। मैंने बहुत सारे लोगों के अंदर से demons को भगाया भी है, उन पर जादू करके, और ये ताकत की शक्ति मुझे मेरी फैमिली से मिली है। दरअसल Antonio का पूरा ही खानदान नस्ल दर नस्ल पोजेस्ड लोगों यानी जिन्हें demons ने अपने कंट्रोल में किया होता है, उनके अंदर से demons को निकाल कर उनकी मदद करती थी। देखते हैं Antonio को, जिसके पास कबीले के कुछ लोग एक लड़की को लेकर आते हैं जिसकी हालत खराब थी, वो बेहोश थी क्योंकि उसे डीमन ने पोजेस्ड किया हुआ था। तब Antonio उस लड़की को अपने सामने लिटाकर उस पर जादू करने लगता है, जहाँ तभी वो लड़की एकदम से आंखें खोलती है। दरअसल उसके अंदर का डीमन जाग चुका था, जो उठते ही Antonio पर पूरी तरह हमला कर देता है। पर तभी वो लड़की पर और ताकतवर जादू करके आखिरकार उसे अपने कंट्रोल में कर ही लेता है। इसके बाद कहानी काफी सालों आगे जाती है, जहाँ Antonio बूढ़ा हो चुका है और इस वक्त वो mental hospital में है। वो वहाँ की एक औरत को अपने गुजरे हुए वक्त की कहानी सुना रहा था, जिस पर हैरत से वो औरत पूछती है, क्या पहले बहुत सारे demons हुआ करती थी जिन्हें तुम भगाने का काम करती थी? तब Antonio कहता है कि वो सब Legions थी, यानी demons का एक ग्रुप जिसमें बहुत सारे demons थे जो सबकी सब खतरनाक थी। तभी इधर एक डॉक्टर आकर Antonio को अपने साथ ले जाता है। हमें पता चलता है कि वो यहाँ mental hospital में इसलिए है क्योंकि गलती से उसके हाथों किसी का खून हो गया था। पुलिस को छानबीन करने पर उसके घर से ढेर सारा जादू और demons को भगाने का सामान मिला, जिससे पुलिस को लगा कि शायद उसका ज़हनी तवाज़ुन खराब है, इसीलिए उन्होंने Antonio को mental hospital में भेज दिया ताकि उसके दिमाग का इलाज हो सके। यहाँ पर वो अपना टाइम गुजारने के लिए बाकी के मरीजों को अपने पास्ट की कहानियाँ सुनाया करता था। साथ ही थोड़ा एंजॉयमेंट के लिए यहाँ जो ड्रामास हुआ करते थे उनकी कहानियाँ भी वो लिखता रहता था। और फिर ऐसे एक दिन वो ड्रामा के डायरेक्टर को कहता है कि demons को भगाने वाला इंसान कभी भी demons की आंखों में नहीं देख सकता, क्योंकि ऐसा करने से उसकी शक्तियाँ कमजोर होने लगेंगी और डीमन ताकतवर होता जाएगा। अब उसके दोस्त जो मरीज थी कहती है कि हम बोर हो रहे हैं, चलो आज हमें और कहानियाँ सुनाओ अपनी पास्ट की। तो अब की बार Antonio उस वक्त की कहानी सुनाता है जब उसकी बेटी पैदा हुई थी। छह नवंबर 1980 की रात थी। आसमान पर अजीब तरह का लाल रंग का चांद निकला था। चांद बिल्कुल पूरा था और इसी वक्त Antonio की बेटी पैदा हुई। फिर एक और बुरी चीज हो गई। इसी रात उसकी वाइफ पोजेस्ड होकर बार बार एक ही लफ्ज बोल रही थी, Korya डीमन, Korya डीमन। जो सुनकर Antonio काफी घबरा गया था क्योंकि उसे समझ लग गई थी कि मेरी वाइफ और बेटी को Korya डीमन से खतरा है, जो बेहद ही खतरनाक डीमन है। इसीलिए अगली सुबह Antonio अपनी मोम और बेटी के साथ दरिया किनारे जाता है और वहाँ एक रिचुअल, एक जादू करता है, जबकि उसकी मोम अपनी शक्तियों से एक नेकलेस बनाकर उसे Antonio की बेटी को पहनाती है, जो हर तरह के डीमन से उसकी हिफाजत करेगा। साथ ही वो उसे ये भी कहती है कि तुम्हारी बेटी को ये नेकलेस सारी जिंदगी के लिए पहनना होगा। खैर इस सब के बाद जब Antonio घर वापस आता है तो ये देखकर काफी दुखी हो गया था कि Korya डीमन ने उसकी वाइफ को मार दिया है। कहानी वापस प्रेजेंट टाइम में आती है। Antonio को पता चलता है कि उससे मिलने उसका लॉयर वकील आया है। वो जब उससे मिलता है तो लॉयर कहता है कि गुड, बहुत खूब, तुम बहुत अच्छा काम कर रहे हो, ऐसे ही शांत बर्ताव रखो क्योंकि ऐसे करने से तुम्हारा ही फायदा है, तुम्हें जल्दी से इस mental hospital से छुट्टी मिल जाएगी। लेकिन Antonio को टीवी पर चल रही खबर से पता चलता है कि जब उसकी बेटी पैदा हुई थी, जब रेड मून निकला था, बिल्कुल वैसे ही रेड मून फिर से दिखने वाला है। इसके बाद हम Antonio की बेटी को देखते हैं, जो अब काफी बड़ी हो गई थी और एक कंपनी में जॉब करती थी। फिर रात को जब वो सो रही थी तो उसे अपने पास किसी डीमन का एहसास होता है, जो धीरे धीरे करके उसके पास आ रहा था, जिस आहट से उसकी आंख खुल जाती है और उसे अपने सामने एक डीमन दिख भी जाता है। पर हैरत, वो बिल्कुल भी नहीं डरती। ऐसे ही नॉर्मल होते हुए वो लाइट जलाती है, पर डीमन वहाँ से गायब हो गया था। अब यहाँ उसकी बेटी ने डीमन को देखकर कोई एक्सप्रेशन यानी तासुरात इसीलिए नहीं दिए क्योंकि ये demons वगैरह उसके लिए नई चीज नहीं थी, मतलब कि बचपन से ही वो ये सब कुछ देखती आ रही थी। फिर इसके बाद अगले दिन Antonio से मिलने एक लड़की आती है जिसका नाम क्लियर था। क्लियर के जरिए Antonio को अपनी मॉम का मैसेज मिलता है, जिसमें वो कहती है कि इस रेड मून वाली रात को Korya डीमन तुम्हारे बेटे को सेक्रीफाइस कुर्बान करेगा, यानी उसकी बलि देगा। तो अब उसे रेड मून की रात होने से पहले ही Korya डीमन को खत्म करना होगा। तो इसलिए अब Antonio इस mental hospital से भागने का प्लान बनाता है, लेकिन भागते भागते गार्ड से बचने के चक्कर में वो उस औरत के कमरे में चला जाता है जिसे वो कहानियाँ सुनाया करता था। वो अब Antonio को कहती है कि तुमने अपनी बेटी की कहानी अधूरी सुनाई थी, आगे क्या हुआ वो तो बताओ। तो वो बताने लगता है कि हमारे खानदान के खून में अलग ही तरह की ताकत है, जिसमें हमारा यकीन होना और खुशी से रहना बहुत ज़रूरी है, और अगर हम ऐसा ना करें तो हमारी शक्तियाँ कम होती जाती हैं। जैसे कि जब मेरी वाइफ की मौत हुई थी तो मैं दुखी रहने लग गया था, तो इसी वजह से मेरी शक्तियाँ कुछ हद तक कम हो गई थी, मैं कमजोर हो गया, जबकि मेरे मुकाबले में हमारा दुश्मन Korya डीमन और ताकतवर हो गया। असल में मेरा यकीन कम हो गया था। और फिर जब मेरी बेटी थोड़ी बड़ी हुई तो मुझे पता चला कि मेरी बेटी के अंदर भी बिल्कुल मेरे जैसी ही शक्ति है। फिर एक रात जब मैं और मेरी बेटी सो रही थी तो Korya डीमन ने मेरी बेटी पर हमला कर दिया और उसके गले का नेकलेस चुरा लिया जो मेरी मॉम ने उसके लिए बनाया था। अब नेकलेस ना होने की वजह से मेरी बेटी का मेरी और उसकी खुद की जादुई ताकतों से यकीन उठने लगा, जिसकी बात उसका बर्ताव एकदम से ही बदल गया और उसे यहाँ जंगल में रहने से मसला होने लगा, जहाँ हम शुरू से ही कबीलों की सूरत में रहती आ रही थी। तो इसीलिए मजबूरन मुझे अपनी बेटी को शहर लाना पड़ा, लेकिन यहाँ आकर भी मैंने अपना काम नहीं छोड़ा। मैं demons को भगाने का काम अभी भी करता रहा। तो जाहिर है इस काम के लिए मेरे पास सारा सामान भी था, पर यह चीज मेरी बेटी को जरा भी पसंद नहीं थी, क्योंकि जब मेरी बेटी के स्कूल में बाकी बच्चों को ये बात पता चलती है कि मैं भूतों demons को भगाने का काम करता हूँ तो वो उसे चिढ़ाती है, उसका मजाक बनाती है। और तो और वो पोजेस लोगों को अपने इसी घर में रखकर पहले उनका डीमन भगाता था और फिर उनके चोटों की, उनकी जख्मों की मरहम पट्टी भी करता था। तो इसलिए दिन रात उसके घर से डरावनी डरावनी चिल्लाने की आवाजें आया करती थी। फिर जब उसकी बेटी सत्रह साल की हुई तो इन्हीं सब चीजों को लेकर Antonio की अपनी बेटी के साथ बहस हो गई। उसकी बेटी को इतना गुस्सा आया कि उसने वो दरवाजा खोल दिया जिस कमरे के अंदर पोजेस्ड आदमी को रखा गया था। वो काफी जालिम खतरनाक लग रहा था। उसने Antonio की बेटी को पकड़ लिया और उसे बस मारने ही वाला था कि तभी अपनी बेटी को बचाने के लिए Antonio ने उस पर हमला कर दिया। और ये हमला इतना जानलेवा था कि उस आदमी की मौत ही हो गई।
और यही वो खून था जिसके इल्ज़ाम में आज वो mental hospital में भर्ती है। Antonio ने उन सभी को ये पूरी कहानी सुना दी थी और अब वो हॉस्पिटल से निकलने में कामयाब हो ही जाता है। बाहर गाड़ी में क्लियर उसकी मदद करने उसे लेने के लिए आई थी, जो पहले भी Antonio की मॉम का मैसेज लेकर आई थी। अब क्लियर उसे एक होटल में लेकर जाती है और उसे अपने आगे का सारा प्लान समझाती है कि अगर आप अपनी बेटी के साथ अच्छा ताल्लुक बनाना चाहते हैं तो सबसे पहले आपको एक अच्छा डैड बन के उसका भरोसा जीतना होगा। यानी कि तुम्हारी बेटी हमेशा से जैसा नॉर्मल डैड चाहती थी, आपको वैसा बनना होगा। और अगर ऐसा करके एक बार तुमने अपनी बेटी का भरोसा जीत लिया तो फिर तुम जादू करके Korya डीमन से लड़कर उसका खात्मा कर सकते हो और उसे उसके प्लान में नाकाम कर सकते हो। इतना कहकर क्लियर उन्हें एक मोबाइल देती है, ये कहते हुए कि अगर मुझे बुलाना हो, मेरी जरूरत हो तो फौरन मुझे कॉल कर देना, मैं आ जाऊंगी। और वहाँ से चली जाती है। अब अगले दिन Antonio उसी मोबाइल के ज़रिए कॉल करने की कोशिश करता है, पर कॉल उसे हो ही नहीं पाती क्योंकि टच मोबाइल उसे इस्तेमाल करने ही नहीं आ रहा था, यहाँ तक कि उसे पासवर्ड तक नहीं खुलता। तो अब इसीलिए वो अपनी बेटी से मिलने के लिए उसके ऑफिस ही चला जाता है, पर उसकी बेटी ना तो उससे मिलती है बल्कि mental hospital में कॉल कर देती है कि आकर मेरे डैड को यहाँ से ले जाए। और अब इससे पहले कि हॉस्पिटल वाले यहाँ आकर Antonio को अपने साथ ले जाते, वो पहले ही वहाँ से निकलकर वापस होटल में आ जाता है और अब वो Korya डीमन को मारने वाला सारा सामान तैयार करने लगता है। अपनी बेटी से मिलने के लिए Antonio अगले दिन दोबारा से उसके ऑफिस जाता है, जहाँ अब की बार वो बाकी वर्कर्स पर अपना जादू करता है, जिससे वो एक साथ उठकर वहाँ से बाहर चले जाते हैं, सिवाय उसकी बेटी के। वो अकेले ही यहाँ बैठी रहती है। वो अब भी अपने डैड से नहीं मिलना चाह रही थी, उनसे दूर भाग रही थी। वो उनसे इतना डरने लगती है कि उसका ख्याल था कि कहीं मेरे डैड मुझे ही ना मार दे। लेकिन यहाँ उसके डैड धीरे धीरे करके आगे आते हैं और उसे Korya डीमन के बारे में सब बताने लगते हैं। उसका इरादा था कि वो शैतान को यानी बुराई को लोगों की बलि देकर उसे इस दुनिया में लाएगी, जिससे यहाँ हर तरफ उनका ही राज। पर अभी भी वो इतना डरी हुई थी कि उन्हें चुप रहने का, यहाँ से जाने का कहती है। वो कुछ भी सुनने को तैयार ही नहीं थी, तो इसीलिए Antonio दुखी होते हुए वापस होटल में आ जाता है, जहाँ पर क्लेयर पहले से उसका इंतजार कर रही थी। Antonio उसको बताता है कि अगर मेरी बेटी खुद को जान जाए, यानी उसे खुद ही एहसास हो जाए कि वो क्या है और उसके खून में कितनी शक्ति ताकत है, तो Korya डीमन की ताकतें अपने आप ही कम हो जाएंगी, वो कमजोर से कमजोर होता चला जाएगा। बस मेरी बेटी को इस सब पर यकीन करने की जरूरत है। खैर अब क्लेयर उसे अपनी हिफाजत करने के लिए एक होली वाटर की बोतल देती है, जो डीमन से लड़ने में उसके काम आएगा और उसकी हिफाजत करेगा, और खुद यहाँ से चली जाती है। फिर इसके बाद Antonio रिचुअल यानी जादू करना शुरू करता है कि उसकी बेटी को इस बात का एहसास हो जाए कि वो क्या है, वो खुद को पहचान दे। तो तभी वहाँ लॉयर के रूप में वो डीमन आ जाता है, जो पहले उसकी बेटी के कमरे में जाता है और बाद में बाहर आकर Antonio पर हमला कर देता है, जिससे वो काफी जख्मी हो गया था। तो अपनी जान बचाने के लिए वो थोड़ा सा होली वाटर उसके ऊपर फेंक देता है, जिससे उसका आधा चेहरा जल जाता है। पर अगले ही पल यहाँ mental hospital के लोग आ जाते हैं, जो Antonio को बेहोश करके वापस से mental hospital में ले आते हैं। उनका मानना अभी भी यही था कि Antonio पागल होता जा रहा है, तो इसलिए अब की बार उसे रस्सी से बांध दिया जाता है। और अगले दिन वो रात आ ही जाती है जब रेड मून था। आज भी वो लॉयर डीमन के रूप में Antonio की बेटी के पास जाता है, क्योंकि वो उसका दोस्त था।
वो उस पर हमला करके बेहोश कर देता है और फिर उसे सेक्रीफाइस करने वाला काला जादू करना शुरू करता है। उधर हॉस्पिटल की एक नर्स जब Antonio को सामान चेक करती है तो उनमें से उसे वो होली वाटर भी मिल जाता है, जिसे वो शरबत समझ के पी जाती है। उसकी ऐसा करती वो बदलने लगती है जैसे कोई क्रिएचर डीमन बन रही है और उसे भी किसी ने पोसेस्ड कर लिया हो। वो काफी डरावनी लग रही थी, चीख रही थी, चिल्ला रही थी, पूरे हॉस्पिटल में घूमने लगती है, जिसे देखकर हॉस्पिटल के सारे लोग काफी डर जाते हैं और अपनी जान बचाने के लिए इधर उधर भागने लगते हैं, जिससे वहाँ भगदड़ मच जाती है। वो औरत सीधा जाती है Antonio के कमरे में। वो रस्सी से बंधा हुआ था तो आजाद होने में उसकी मदद करती है। इसी दौरान यहाँ क्लेयर भी आ चुकी थी, जो Antonio को अपने साथ लेकर सीधा उसकी बेटी के घर पहुँचती है। उधर Antonio की बेटी पर उसका दोस्त यानी लॉयर सेक्रीफाइस वाला जादू कर रहा था, जिस बीच उसकी बेटी को होश आ जाती है और वो अपने दोस्त जिसे डीमन ने पोजेस्ट किया हुआ था पेट में चाकू घुसा देती है और वहाँ से भागकर छत पर आकर छुप जाती है। जिसकी थोड़ी देर के बाद वहाँ Antonio और क्लेयर भी आ जाते हैं हथियार अपने साथ लेकर। पर मौका देकर Korya डीमन पीछे से आता है और क्लेयर पर हमला करके उसे जख्मी कर देता है। जिसके बाद Antonio के पास Korya डीमन उसकी वाइफ के रूप में आता है और उसे जज्बाती बातें करके अपने जान पे फंसाने की कोशिश करने लगता है ताकि मौका पाकर वो Antonio को भी मार दे। पर तभी इधर आ जाती है उसकी बेटी जो अपने डैड की जान बचाती है, क्योंकि वो खुद को पहचान चुकी थी और सारा सच भी उसे पता चल चुका था। और अब ठीक मौका पाकर Antonio उस Korya डीमन के सीने में अपना ही बनाया हुआ जादुई खंजर को साथ देता है, जिसे अब जाकर आखिरकार उस डीमन का खात्मा हो पाता है। फिर Antonio खंजर से उस डीमन का पेट भी काट देता है। उसके पेट में से वो नेकलेस निकालकर अपनी बेटी को देता है पहनने के लिए। तो अब की बार उसकी बेटी उस नेकलेस को पहन भी लेती है फख्र के साथ, क्योंकि उसे यकीन हो गया था और उसके डैड ने जो भी कहा था सब सच कहा था। तो वो भी फैसला करती है कि आगे के मिशन में मैं अपने डैड का साथ दूंगी। इसी के साथ ये कहानी इधर ही खत्म हो जाती।